दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको सारी बातें पता होती है, लेकिन वो लोग मानने को तैयार नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि भाई अगर हम पाँच मिनट का वीडियो बनाए हैं तो उनके पास टाइम नहीं होता है, सिर्फ एक मिनट में वीडियो को भगा कर देख लेते हैं और उनको अच्छी तरह से समझ में नहीं आती है कि एक्चुअली में वीडियो में बताया क्या गया है। मेन मेन पॉइंट देखने वालों को कभी भी जल्दी से समझ में नहीं आएगी, इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग वीडियो को पूरा देखा करिए ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए कि आखिरकार वीडियो में बताया क्या जा रहा है, ठीक ना। सभी को पता है कि डिलीट किया hua photo वापस आ जाता है, डिलीट किया hua photo वापस आ जाता है, लेकिन क्यों नहीं आता है, क्या कारण है, ये किसी को नहीं पता है। डिलीट किया hua photo को वापस लाने के लिए क्या करना पड़ेगा ये भी किसी को नहीं पता है। अगर पता है तो मानने को तैयार नहीं होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपका फ़ोन रीस्टोर हो गया है तो आप उस डिलीटेड फ़ोटो को वापस कैसे ला सकेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल technical katori. दोस्तों, मैं एक वीडियो बनाया था जिसमें मैं बताया था कि फाइल मैनेजर से डिलीट किया hua photo को वापस कैसे लाएं। दोस्तों, उस वीडियो से 80% लोगों का डिलीट किया hua photo वापस आ गया, लेकिन 20% लोगों का फ़ोटो वापस नहीं आया। यहाँ पर दो ही कंडीशन है। यहाँ पर देखिए, पहला कमी वो लोग क्या किए होंगे, या तो उस वीडियो को भगा भगा कर देखे होंगे, अच्छे तरह से समझे नहीं होंगे, और दूसरा कंडीशन क्या है, अगर आप वीडियो में बने रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा, और अगर आपका भी फ़ोटो डिलीट हुआ है, कहीं से भी डिलीट हुआ है, तो उसको वापस लाने में आपको टाइम नहीं लगेगा। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं, फ़ोन रीस्टोर हो गया है तो जो फ़ोटो हमारा डिलीट हो गया है उसको वापस कैसे लाना है। दोस्तों, हमें एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। कहाँ से इंस्टॉल करना है वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। चलिए इस एप्लीकेशन को ओपन करके बताते हैं। ओके, तो यहाँ पर वो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को हम खोल लेते हैं और एप्लीकेशन को खोलेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। एक चीज़ और आपको हम बता देते हैं, फ्री वाला एप्लीकेशन है भैया, तो इसमें आपको ऐड देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ऐड का मतलब समझ रहे हैं ना, वही प्रचार। तो यहाँ पर आपको प्रचार देखने को मिल सकेगा ज़्यादा। तो चलिए, तो यहाँ पर देखिए नीचे लिख रहा है रीस्टोर, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो भैया एक प्रचार आ गया ड्रीम इलेवन वाला, ठीक ना। तो आपको क्या करना, थोड़ा वेट करना है और ऊपर देखिए गूढ़ा बना है, यहाँ पर देखिए कूड़ा बना हुआ है, तो आपको क्या करना है, स्किप कर देना है इसको, ठीक। यहाँ से गूढ़े करके हटा देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, मतलब परमिशन मांग रहा है आपके मोबाइल का। तो चलिए यहाँ पर अलाउ कर देते हैं, यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है इसको, ठीक। अलाउ करने के बाद आप देखेंगे रीस्टोर डिलीटेड फ़ोटो लिखा है और ऊपर रीस्टोर वीडियो। तो आपको क्या करना है, रीस्टोर डिलीटेड फ़ोटोज़ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऐड और आ जाता है, तो घबराइए मत, ऐड को हम हटा देते हैं।
तो चलिए हमने यहाँ पर ऐड को हटा दिया। तो देखिए यहाँ पर जो कि ऐड को हटाते ही स्कैनिंग इसका कंप्लीट हो गया। कितना फास्ट काम कर रहा है, है ना। तो चलिए इसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए तीन सौ उनतीस फ़ोटो जो कि रीस्टोर होने के बाद इस मोबाइल से फाइल गई है, ठीक ना। तो यहाँ पर देखिए लिख रहा है शो deleted फाइल, जो कि फ़ोटो वाली है सब। तो इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर एक ऐड आएगा, तो इस ऐड को हटाना है। मैंने शुरू में ही आपको बता दिया है कि भाई फ्री का एप्लीकेशन है तो ऐड आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसको हम हटाते हैं। अब यहाँ पर ऐड को हटाने के बाद हमारा फाइल के रूप में दिखाई देने लगा कितना फ़ोटो कौन से फाइल से गया है, ठीक ना। यहाँ पर सारा फ़ोटो ब्लर कर रखा हूँ, ठीक ना। लेकिन आपको क्या करना है, आपके पसंद का अगर फ़ोटो मिल जा रहा है तो आपको क्या करना है, उस फाइल पर क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पर हमने इस फाइल पर क्लिक किया और इस फाइल के अंदर जो भी फ़ोटो है वो सब आ गया, ठीक। उसके बाद आपको क्या करना है, जो फ़ोटो आपको अपने फ़ोन में लेना है उस फ़ोटो पर क्लिक करना है, टिक मार्क अपने आप लग जाएगा। यहाँ पर देखिए सेलेक्ट हो रहा है, आपको टिक मार्क लगा लेना है, सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, नीचे देखिए लिखा है restore now, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, आपका जो फ़ोटो होगा आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा, आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। और यहाँ पर लिख रहा है नो thanks, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और बाहर चले आना है। आपको एक चीज़ बता देते हैं, जिनका फ़ोटो वापस नहीं आ पाता है उसका रीज़न क्या है। देखिए हर फ़ोन में एक ही ट्रिक काम नहीं करती है, ठीक ना दोस्तों। हर फ़ोन में एक ही ट्रिक काम नहीं करती है, अलग-अलग फ़ोन में अलग-अलग ट्रिक का इस्तेमाल करके आपको देखना पड़ेगा। अगर आप अलग-अलग फ़ोन में अलग-अलग ट्रिक इस्तेमाल करके देख लेते हैं तो ज़रूर से आपका फ़ोटो आ जाएगा। और वैसे दोस्तों Delete Photo के ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप लोग चैनल के अंदर जा कर के देख सकते हैं। हो सकता है उन सारे वीडियो में से किसी ना किसी एक वीडियो से आपका डिलीट किया हुआ फ़ोटो वापस आ जाए। दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जा कर के आपको लिखना होगा Delete Photo Recovery. तो दोस्तों यहाँ पर आप गौर से देख लीजिए, यही वाला एप्लीकेशन है और जो कि इसको हमने अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया था। और दोस्तों काफ़ी अच्छा वर्क करता है, हमने करके आपको दिखाया है कि कितना अच्छे से ये काम करता है। तो इस एप्लीकेशन को आप लोग यूज कर सकते हैं और उम्मीद है आपका डिलीट किया हुआ photo वापस आ जाएगा, ठीक है। और जिनका डिलीट किया हुआ photo आज तक वापस नहीं आया उसका एक ही रीज़न हो सकता है दोस्तों कि उनके फ़ोन में अलग-अलग ट्रिक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। हो सकता है ये ट्रिक उनके फ़ोन में ना काम करे, किसी और के फ़ोन में ये ट्रिक काम कर जाए, तो इसलिए उनको अलग-अलग ट्रिक इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। तो बस दोस्तों उम्मीद है आज का ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना। अगर चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।